आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
क्वेश्चन में हमसे पूछ रहा है कि जो dicot स्टेम होती है उसके कॉर्टिकल रीजन के अंदर जो secondary growth होती है वो इनमें से किसकी एक्टिविटी की वजह से होती है? क्या कैम्बियम की एक्टिविटी, फेलोजन, फेलम या फेलोडर्म? तो चलिए बात करते हैं। तो जब हम बात करते हैं वस्कुलर कैम्बियम की, तो वस्कुलर कैम्बियम क्या है? ये वस्कुलर कैम्बियम एक लेटरल कैम्बियल है, जो कि एक लेटरल कैम्बियल है जो कि इंट्राफेसिकुलर और इंटरफेसिकुलर कैम्बर कैम्बियम बनाते हैं। मतलब ये वस्कुलर कैम्बियम जो है फॉर्म होता है किसकी हेल्प से? ये एक लेटरल कैम्बियम है और इसको बना कौन रहे हैं? दो कैम्बियम इसको फॉर्म कर रहे हैं, जिसमें से एक हमारा है इंट्रा फेसिकुलर एंड इंटरफेसिकुलर। ये दोनों इस लेटरल कैम्बियम को, इस वास्कुलर कैम्बियम को प्रोड्यूस करते हैं। इतनी बात हमें क्लियर है, ये दोनों कैम्बियम करते हैं। अब अगर हम बात करते हैं कि वास्कुलर कैम्बियम क्या करता है, ये क्या करता है, ये फ्लोएम या फिर जाइलम मदर सेल को ऐड करता है। ये वास्कुलर कैम्बियम का अगर फंक्शन देखें तो क्या करता है ये, इट एड्स फ्लोएम और जाइलम मदर सेल्स। कहाँ पर ऐड करता है ये मदर सेल्स, कहाँ पर ऐड करता है ये? हमारे फंक्शनिंग अगर हम इसकी देखें तो ये जाइलम एंड फ्लोएम को, मदर सेल्स को ऐड करता है, जो कि डिफ्रेंशिएट होते हैं अपने रिस्पेक्टिव सेल टाइप पर, इसीलिए ये सेकेंडरी स्टीलर ग्रोथ करते हैं। अब ये जो जाइलम एंड फ्लोएम है ये क्या करते हैं, सेकेंडरी स्टीलर ग्रोथ, उसके लिए ये रिस्पॉन्सिबल होते हैं। अब हाइपोडर्मिस की जब हम बात करते हैं तो हाइपोडर्मिस कॉर्टिकल सेल्स प्रेजेंट होते हैं सिर्फ उसके नीचे, और एपिडर्मिस मतलब वो मेरिस्टेमेटिक, मतलब कि हाइपोडर्मिस की जब हम बात करते हैं, मैंने क्या बोला कि हाइपोडर्मिस कहाँ पे होती है, एपिडर्मिस के नीचे, बेनीथ। अब ये क्या करती है, ये मेरिस्टेमेटिक एक्टिविटीज को रिज्यूम करके रखती है और फेलोजन बनाती है। फेलोजन का मतलब है कॉर्क, तो ये क्या प्रोड्यूस करती है हमारी कॉर्क और फेलोजन, ठीक है। अब ये फेलोजन बना दिया इसने, कहाँ पर बनाती है? एपिडर्मिस के बिल्कुल नीचे जहां पर ये सिचुएटेड है। अब फेलोजन यानी कि कॉर्क एक एक्स्ट्रा स्टीलर लेटरल मेरिस्टेम है जो क्या बनाता है? सेकेंडरी टिश्यू सिस्टम। ये बनाता है हमारा सेकेंडरी टिश्यू सिस्टम। अब हम ये पूरा सिस्टम, पूरा मैकेनिज्म देख रहे हैं सेकेंडरी ग्रोथ का, जिसमें से हमें आंसर भी पता चल जाएगा। तो अब ये जो कॉर्क कैम्बियम है या ये जो फेलोजन है, इसने फेलोडर्म बनाया कॉर्क या फ्लोएम के अंदर, मतलब इसने अंदर फेलोडर्म बना दिया और कॉर्क बाहर की तरफ बना दी, मतलब ये फेलोजन डिफरेंशिएटेड फॉर्म में है। इसने क्या किया? कॉर्क बनाया और क्या बनाया? फेलम, ठीक है, फेलोडर्म। तो ये दो चीजें इसने बनाई, ये अंदर की तरफ है और ये बाहर की तरफ है। इतनी बात हमें समझ आई, ये दोनों चीजें इसने बना दी। अब एक्स्ट्रा स्टीलर सेकेंडरी टिश्यूज में इसने ये दोनों भी ऐड कर दिए। तो अब अगर हम अपना आंसर देखें तो हमारा आंसर होगा फेलोजन, क्योंकि उसी ने तो सेकेंडरी ग्रोथ कॉर्टिकल रीजन के अंदर करी, एपिडर्मिस के बेनीथ हाइपोडर्मिस में। तो इसके अकॉर्डिंग हमारा आंसर क्या होगा? ऑप्शन सेकंड फेलोजन। हमने सारी के सारा मैकेनिज्म देखा, किस तरह से क्या बना, देन किस तरह से हमारा फेलोजन आया, उसने कॉर्क एंड फेलोडर्म को वहां पर सिचुएट किया। So option second is the correct answer.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।